हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपका ABCD sab kuch चैनल में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान, आया हूँ एक फिर से चमचमाहट वीडियो लेकर। जो चमकने वाला बेसिन देख रहे हो आप, पंद्रह साल का बेसिन है। ये फिटिंग कैसे करूँगा इसका बहुत खूबसूरत दिखेगा आपको पूरा कम्प्लीटली। इसका मेजरमेंट थोड़ा सा अलग सिस्टम का है, जो आप देख रहे हो तीन सिस्टम पड़ा है, इसमें पूरा सेट मिलता है। ओके, इसका सिस्टम का पूरा सेट मिल जाता है, आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये फिटिंग करने का सिस्टम होता है, जो एक्स्ट्रा आइडिया कुछ नॉलेज है वो आप लोगों को दूंगा इसमें। जैसे कि देख रहे हो ये होल है, तो चलिए आगे देखते हैं और फिटिंग का मेजरमेंट डायरेक्टली वहाँ ही बताते हैं आप।
तो यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर लोकेशन ये है जो यहीं पे बेसिन का आउटलेट और इनलेट है। तो यहीं पे सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एंगल कॉक और पाइप को कटिंग करके पूरा कम्प्लीटली कर दूँगा। उसके बाद पेडिस्टल बेसिन बैठाऊंगा और इसका मेजरमेंट सब आप लोगों को बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो में बने रहिएगा और चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिए ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, अगर ख़राब लगता है तो वीडियो जरूर डिसलाइक कर दीजिएगा।
अब मैं यहाँ एक्सटेंशन निपल लगा रहा हूँ क्योंकि ब्रास एल्बो काफ़ी अंदर है, तो एक्सटेंशन निपल लगा के पहले चेक करूँगा फ्लांज टाइल्स में आ रहा है कि नहीं, तो आ जा रहा है।
ओके।
अब मैं फिटिंग कर दूंगा एंगल को। ओके, उसके बाद आप लोगों को एक नया चीज़ बताता हूँ, देख लीजिए ये जो ग्रिप देख रहे हो आप, ये ग्रिप खुद को ख़रीदना पड़ता है। और ये स्टील जो है, मतलब ये स्टील, ये स्टील अगर आपका नीचे फ्लोर में रहता है हमेशा पेडिस्टल में, तो पानी गिरने के बाद जंग लग जाता है। तो ये चीज़ आप लोगों को एक्स्ट्रा आइडिया लगा के ख़रीदना पड़ेगा और इस चीज़ के साथ आपको नट खरीदना पड़ेगा और आपको टाइट करना पड़ेगा। जैसे कि इसका होल थोड़ा सा छोटा है, बड़ा करना पड़ेगा क्योंकि नट नहीं जा रहा है। ओके, और ये चीज़ हमेशा आप ध्यान दीजिएगा, ये काम गलत मत करिएगा। मतलब बहुत जगह में देखता हूँ डायरेक्टली ऐसे चीज़ होता है तो लगा देते हैं, तो कभी भी आपका पानी गिरता है, फ्लोरिंग तो धोते हो, तो कभी भी आपका वो जंग लग जाएगा, कुछ दिनों में काला पड़ जाएगा। अगर नीचे ये रहेगा तो आपका काला नहीं पड़ेगा। उसके बाद ये ऐसा डायरेक्टली फिटिंग करने के बाद अच्छे से आपको क्या करना है, नट टाइट कर देना है। और अगर आप लोग चाहते हो तो ऐसा पेडिस्टल बेसिन आप लोग लिंक दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, जाइए वहाँ से लिंक में देखकर बहुत सारा पेडिस्टल बेसिन आएगा, चेक कर सकते हो। कोई भी पसंद आता है तो आप ले ले भी सकते हो, खरीद सकते हो, मतलब परचेस कर सकते हो। बस इस तरीके से आपको चारों टाइट कर देना है। कंप्लीट हो गया आप मेरा टाइट। आप क्या करूँगा, इसे रखकर मेजरमेंट करूँगा। उससे पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ, इस साइड एक साइड ओपनली रहता है, मतलब ये दीवार के साइड में रहेगा, आपका बोतल ट्रैप आउटलेट कुछ भी लगने वाला है। और यहाँ देख लीजिए आप लोग, ये सिस्टम में रखा हूँ। उसके बाद मैं इसे धीरे से रख कर मेजरमेंट करूँगा। ओके, ये आप रख दिया ऊपर, काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। इसका पूरा सेट आता है नल वल, और ये है वेस्ट कपलिंग, इसमें आपको रखना पड़ेगा। उससे पहले आप लोगों को मेजरमेंट एक बार बस ऐसे दीवार में पैर रख के नीचे पैर रखना पड़ेगा और ऊपर साइड ऐसे ठेल के दीवार में लगा देना है। उसके बाद क्या करना है, आपको ऊपर एक मार्किंग लेना है तो ले लीजिए, नहीं तो और मेजरमेंट जो है वो बताता हूँ। जैसे कि ये वेस्ट पाइप है आपका, ऊपर पिलार को खाई, ये दोनों पूरा स्ट्रेट होना चाहिए। ओके, यहाँ चलिए मेज़रमेंट दिखाता हूँ आप लोगों को। आप ये टेप पकड़ना है आपको दीवार साइड से जो भी स्ट्रेट हो, जितना भी एम एम हो रहा है, जैसे कि मेरा सवा ये सॉरी साढ़े सोलह इंच हो रहा है, ओके। तो आपको ऊपर भी सेंटर इसका साढ़े सोलह इंच कर लेना है, यहाँ पे खिसका लेना है, ओके, थोड़ा सा, और परफेक्ट मेज़रमेंट करके देख लेना है जो परफेक्ट है कि नहीं, ओके। अब हो गया परफेक्ट। अब आपको नीचे दो जगह में मार्किंग लेना है बस, उसके बाद ड्रिल करना है और फिटिंग करना है। इतना छोटा सा काम है, लेकिन थोड़ा और भी चीज़ है जो बताना ज़रूरी है। और एक चीज़ मुझे यहाँ पर एक मार्किंग कर लेना चाहिए, मतलब साढ़े सोलह इंच जो हो रहा है मेरा, वहाँ पर एक मुझे मार्किंग ज़रूरी है, क्योंकि अगर खिसक गया बाद में फिर अभी निकाल के फिटिंग करने वाला हूँ, तो एक मार्किंग ज़रूरी है। उसके बाद नीचे आपको दो जगह में मार्किंग करना है, दिखाता हूँ। ये देख लीजिए, यहाँ पर एक रेक बोल्ट लगेगा आपका बारह एम एम वाला, और आपको उस साइड भी सेम ऐसे ही है, दोनों में आपको ड्रिल करना है, ओके। ड्रिल करके ये फिटिंग करना है ताकि स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर मैं ड्रिल पाना का मार्किंग हो चुका है, कोई लेवल देखने का कोई ज़रूरत नहीं है इसमें, ठीक है। यहाँ पर हमेशा बारह एम एम का ड्रिल पाना लगता है, तो बारह एम एम का ड्रिल पाना आप लोग यूज करिए हमेशा बेसिन का रेक बोल्ट के लिए, आपका परफेक्ट होल होएगा और परफेक्ट फिटिंग भी होएगा। और एक चीज़ यहाँ पर आप लोगों को बता देते हैं, ये जो थ्रेड है आपका पूरा जाना चाहिए दीवार तक, मतलब क्योंकि नहीं तो आपका ये हो जाएगा, मतलब थ्रेड थोड़ा सा भी बाहर रह गया, बाहर की साइड अगर थ्रेड नहीं बचा है, जो टाइट करने के बाद आप लोगों को दिखा देता हूँ, बच के रह गया तो आपका टाइट नहीं होएगा। ये चीज़ का आप लोगों को ध्यान देना है। तो मैं इसे नॉर्मली पहले टाइट कर लेता हूँ, दोनों इजीली चीज़ है, दिखाऊंगा नहीं। यहीं पे आप लोगों को एक चीज़ दिखाना है, देख लीजिए रेक बोल्ट का जो थ्रेड है इसमें पूरा अंदर तक जाना चाहिए, थ्रेड ही पूरा सिर्फ देखना चाहिए और कुछ नहीं, रेक बोल्ट का दिखना नहीं चाहिए, क्योंकि नहीं तो नट आपका टाइट नहीं होएगा, आपका स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाएगा, ओके। तो चलिए फिटिंग करते हैं। अब देख लीजिए यहाँ पर मैं पेडिस्टल बेसिन रख दिया हूँ, सॉरी पेडिस्टल। इसके बाद इसके ऊपर बेसिन रखना है, बहुत सारा चीज़ रखना है, एक ही साथ टाइट करना है और इसी का मेजरमेंट आपको जानना है किस तरीके से टाइट करना है, ओके। जैसे कि पेडिस्टल मेरा बाहर साइड है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ओके, कैसे कैसे रखा हूँ वह ध्यान दीजिएगा। इसे आपको पूरा परफेक्टली सेंटर में रख देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, बेसिन रखना है, ओके। और बेसिन जो है और आपका इसका जो राइटिंग है देख लीजिए, ये राइटिंग टू ये सेंटर जो है ये पूरा ऐसा सीधा होना चाहिए, ओके। उसके बाद आपको इसमें वेस्ट कपलिंग टाइट करना है, लेकिन पूरा नहीं, नॉर्मली कम। यहाँ पर आप क्या करिएगा, वाइट सीमेंट या फिर सिलिकॉन वेस्ट पाइप में जो भी चाहते हो आप लगाइए दोनों में से, ओके। उसके बाद आपको इसे टाइट करना है और बहुत ही सावधान से करना है। तो चलिए कैसे टाइट किया जाता है, फिर कैसे यहाँ सिस्टम से फिटिंग किया जाएगा, उस सब चीज़ दिखाऊंगा। तो सबसे पहले वाइसर और उसका जमनट जो आता है वेस्ट कपलिंग का, वो चीज़ लगाना है। इसका पूरा सेट था। और ये एक चीज़ आप लोगों को ये बता देता हूँ, ये जो वॉश बेसिन आप देख रहे हो ये पंद्रह साल पुराना वॉश बेसिन है। कितना साल? पंद्रह साल पुराना ऐसे ही पड़ा था।
अब चलिए मैं इसे उठाता हूँ, सॉरी वहाँ से उठ नहीं पाया, यहाँ से उठाता हूँ। मैं ट्राई कर रहा था वहाँ से उठेगा कि नहीं। ओके चलिए यहाँ पर आप लोगों को दो चीज़ ध्यान देना है। एक सबसे पहले रैक बोल्ट में जो है आपको बहुत ही प्यार से आराम से लगाना चाहिए, क्योंकि तीनों चीज़ फिक्स है, पूरा वेट बढ़ गया है। और यहाँ पर रख कर ऐसा धीरे से आपको क्या करना है, बॉडी के वेट में ठेलना है, पैर जांग वगैरह रख कर। ओके उसके बाद जो है आपका क्या है, वेस्ट कपलिंग नॉर्मली टाइट हुआ है और इसे आपको पूरा टाइट करना है। लेकिन उससे पहले आपको और एक चीज़ करना पड़ेगा। चलिए वेस्ट कपलिंग टाइट करने से पहले जो चीज़ करना पड़ेगा वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ओके देखिए वेस्ट कपलिंग टाइट करने से पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, नट जो है दोनों साइड का रैक बोल्ट जो है उसे टाइट करना पड़ेगा। और क्यों? क्योंकि ये टाइट कर देंगे तो आपका एक चीज़ स्ट्रांग होएगा। उसके बाद आपको और एक चीज़ करना पड़ेगा जो आपका शायद दिमाग में अभी तक नहीं आया है। तो सबसे पहले मैं इसे टाइट कर लेता हूँ, फिर आप लोगों को नेक्स्ट चीज़ बताकर वेस्ट कपलिंग टाइट करना पड़ेगा बताता हूँ। चलिए तो देखिए हमेशा जब भी बेसिन लगाते हो और पेडिस्टल लगाते हो तो वेस्ट कपलिंग ऐसे सिस्टम में टाइट नहीं करके पेडिस्टल स्ट्रेट करिए जैसे मैं कर रहा हूँ। उसके बाद जैसे कि मैं यहाँ मेजरमेंट ले रहा हूँ, दोनों साइड देख लीजिए जितना भी एम एम आपका हो रहा है, तो दोनों साइड आपको ऐसे मेजरमेंट लेना है। ओके दोनों साइड ऐसे आप ले लीजिए पत्थर से कोना कोना, और स्ट्रेट मेजरमेंट सम होता है तो हो जाने दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, वेस्ट कपलिंग टाइट करना है। अब मैं करूँगा पिलर कॉक टाइट। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नॉर्मल सा नट टाइट करके आपको पिलर कॉक सीधा देखना है। उसके बाद फिर से आपको हाथ में पकड़ के टाइट करना है जैसे कि मैं करूँगा। और आप लोगों को यहाँ और एक चीज़ बता देता हूँ, देख लीजिए यहाँ पर हाथ पकड़िए, जैसे कि यहाँ मैं फिक्स पाना सॉरी स्क्रू पाना जो है उसे मैं काम कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पर बॉक्स पाना में भी कर सकते हो, लेकिन स्पेस है, जगह है, इसी की वजह से मैं स्क्रू पाना में कर रहा हूँ और आप भी ऐसे कर सकते हो। उसके बाद टाइट करने के बाद आपको क्या करना है, वॉश बेसिन नल देख लीजिए स्ट्रेट है, ओके, और स्ट्रॉन्ग है कि नहीं वो भी देख लीजिए, नल परफेक्ट। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक, यहाँ पर आपको कनेक्शन पाइप लगा के क्या करना है, एंगल कॉक से पानी थोड़ा निकाल दीजिए ताकि पिलर कॉक में जो कचरा रहता है वो जाएगा नहीं। ओके
हाँ, तो ऊपर ऊपर नीचे। हाँ, चल बंद कर बंद कर बस होगी ऊपर।
हल्का बस ओके, जाने दे। आप पाइप। अब ये लग रहा है बेसिन का आउटलेट का वेस्ट पाइप। यहाँ पे चाहे तो आप बोतल ट्रप लगा सकते हो, क्लाइंट की पसंद है। उसके बाद वेस्ट पाइप लगाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, मेजरमेंट जो है दीवार से ऐसा पकड़ना है। उसके बाद चार इंच जितना हो रहा है वहाँ से पकड़ के आप थोड़ा सा बड़ा लेना है। ज़्यादा भी बड़ा अंदर रहना आपके लिए हानिकारक है, मतलब आपका बेसिन के लिए, आपका यूज करने के लिए हानिकारक, मतलब बाद में मेंटेनेंस ज़्यादा होएगा और कुछ नहीं। और इसमें वाइट सीमेंट या फिर सिलिकॉन या फिर पुटिंग कुछ भी हो वो दीजिए। उससे पहले जैसे कि वाइट सीमेंट दे रहा हूँ, वहाँ क्या करना है, मुझे कपड़ा देना है। क्यों? क्योंकि पूरा नहीं तो आपका वाइट सीमेंट अंदर तक जाएगा, ये चीज़ को आपको ध्यान देना है। कपड़े दूंगा तो मेरा डेढ़ इंच, दो इंच, एक इंच उतना ही जाएगा वाइट सीमेंट, तो बाद में इजीली निकल जाएगा। अब क्या करना है, ये दिया, अब उससे एक इंच मेरा वाइट सीमेंट अंदर जाएगा। ओके, उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, सफाई कर देना है। अब हो गया पूरा काम कंप्लीट। जहाँ आप देख रहे हो खूबसूरत काफ़ी दिख रहा है, जो बेसिन पंद्रह साल का बेसिन था वो अभी तक खूबसूरत है। और इसका पूरा सेटिंग पड़ा हुआ था जो आज फिटिंग हुआ है। और इसमें अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा है तो फिटिंग का सिस्टम, लुकिंग और जो भी है, अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। अगर बुरा लगा है तो ज़रूर डिसलाइक कर दीजिए। और चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। पाँच लाख सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा। ओके, और ऐसा बेसिन अगर आप देखना चाहते हो, बहुत सारा बेसिन मिल जाएगा आपको अमेज़न में, जो लिंक एक दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर देखिए। और फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।